हम इसकी पिछली कक्छा में आपको पर्मे 68 बता रहे थे स्वरवात के थे पर्मे 68 पर्मे 68 का कथन है आप लिग लिग चुके हैं पी अबी बृत्त की चेदा करेखा है जो बृत्त को एतत अबी पर इस पर प्रति चेद करती है कथन फिर समय लिग दूमें बार पी अबी बृत्त की चेदा करेखा है जो बृत्त को एतत अबी पर प्रति चेद करती है बृत्ते इस पर सिखएखाखान्द हूँड़्यात। तो पी टी इंटू पी बी पी सोई पी एंटू पी बी तो पी एंटू पी बी ब्रागर पी टी का बल यह हमें सिद्धे करना है इसका थन में दिया है एक ब्रत जिसका केंदर बिंदू ब्रत की पी ए बी अर्थाद बाहर बिंदू पी से एक शेदर करका खीचा गया पी ए बी जो ब्रत को बिंदू ए तथा बी पर प्रतिश्यत करती है और पी टी एक इस्परस रखा है जो ब्रत को बिंदू टी पर इस्परस करती है तो दिया है पी ए बी पी ए बी ब्रत इस्परस रेखा है तथा पी टी इस्परस रेखा खंड है सिद्ध करना है यह आपको बता जा चुका था फिर से मैं लिख रहा हूं कि पी ए बी ब्रत सी ओ आर की इस्परस रेखा खंड है तब हमें सिद्ध करना है पी ए इंटू पी बी प्रावर पी टी का बर्ग इनके अलावा दिया है जो प्रमे में प्रमे का जो कथन है उसका पहला भाग देखे पी ए बी ब्रत की चिद्ध कर रखा है हमने लिखा पी टी इस्परस रेखा खंड है तब सिद्ध करना है प्रमे का पहला भाग यहां तर दिया हुआ है सेज भाग पी ए इंटू पी बी प्रावर पी टी का बर्ग हमें सिद्ध करना है इस चित्र में पी ए बी और पी टी के अलावा इसकी अतरिक्त जो हमें अलग करना होगा उसको रचना केंतरगत लिखेंगे क्या करेंगे देखिए बिंदू O बृत के केंदर बिंदू O से जीवा A B पर जीवा A B इसले कहा रहे है क्योंकि बृत की परधी के दो बिंदू A और B को मिलाने वाले के रिखा A B हो गया P A B जो है बृत के परधी को दो बिंदू पर काड़ती है और परधी पर इसले दो बिंदू को मिलाने वाले रिखा बृत की जीवा कहलाती है तो आब इसको हम जीवा कहेंगे A से B तक के भाग को और जीवा A B पर लंब डाला गया O L ये दिखिए O L लंब डाला O से A को मिलाया O से P को मिलाया तथा O से T को मिलाया O L लंब ये भी खीचा तथा O से A P तथा T को मिलाया A P तथा T को मिलाया पिशली कक्छा में इतना काम आपको इतना काम हम कर चुके थे आपको बताया जा चुका था अब इसकी आगे की उपपत्ती जो आपको बताना सेश था उपपत्ती देखिए अब उपपत्ती के लिए वैसे ही दो कलम बना लेंगे कथन और करण के यह कथन दूसरे काम में इसका करण हो जाएगा तो उपपत्ती के लिए अथा इस प्रमे को हम किस प्रकार से सिद्धर करेंगे वह सिद्धर करने के लिए अब हम जो दिया हुआ है कथन जो सिद्धर करना है उसका बाया पक्ष लेकर चलते हैं अब चितर में ध्यान से देखिए आपके ब्लेक बोर्ड में चितर बना हुआ है उसको ध्यान से देखिए पी ए पी ए और पी बी दूनों को हम ए एल के पुदो में ब्यक्तर करेंगे क्या लिखा जा सकता देखिए इस प्रकाश से एक रखा खीचा हुआ है पी यहां बिंदू एल है यह बिंदू ए है पी ए एल एल तक तब इसको हम क्या लिख सकते हैं पी ए को टोटल पी से एल तक की लंबाई पी एल की लंबाई में सिय जैदी हम AL की लंभाई को घट आ दें, PL की लंभाई में P से L तक मैंने बताया आपको कि P A P A को हमको ग्याद करना है तो P A के लिए पूरी लंबाई P L में आधी लंबाई A L को घटा दिया P L की लंबाई में से S A L लंबाई को घटा है तो S A लंबाई जो बचा P A तो P A बराबर इसको लिखा जासकता है P L माइनस A L ऐसे ही P B P B को लिखा जासकता है P B अब इसी चितर में देखिए इसी के आगे P B B B है यह देखिए P A L P P से B तक टोटल अब इस बिंदू को थोड़ी देर के लिए चूँ ऐसा लेते हैं यहाँ बिंदू L है अब इसको क्या कहेंगे P B तो P से B तक भूशने के लिए टोटल P B के लंबाई को इससे बाढ़ सकते है P L L B P से L L से B तो यह हो जाएगा P L धन L B यह समझ में आगे आपको P A पहले बता है फिर P B कमान हो जाएगा P L प्लस L B यह लिखेंगे हाँ देखिए P L धन L B अब यह कहाँ से जैसा के चित्र में दीखा है हमने लिखा इसको चित्र से चित्र से स्पर्ष्ट हो गया इसको मिटा दूँआ अब P A इंटू P B तो P L माइनस L इंटू P L प्लस L B अब आगे देखेंगे जिवा A B आपको एक प्रमे बताये गया था बृत के केंदर से याद कीजिए इसके पहले कालखन में दो-तिन कालखन पहले पढ़ाये थे बृत के केंदर से जिवा पर डाला गया अलम जिवा को समान भागों में विभगत करती है बृत के केंदर से जिवा पर डाला गया अलम जीवा को समान भागों में विभाक्त करती है उसमें आपको मैं बताया था इस प्रकार से चित्र याद कीजिए यह बृत्त लिया था इसमें जीवा लिया था A B बिन्दू O और O से लंब डाले थे O C लंब है तब हमने क्या सिद्र किया था याद कीजिए एक चित्र बनाया थ उसके बाद हमने पताया था कि A C बराबर B C यहाँ पर हमने सिद्र किया था इसका मतलब यह हुआ कि यदि बृत्त के केंदर से जीवा पर लंब डाला जाए तो वह लंब जीवा को समान दो भागों में बाटती है जैसा कि चेत्र हम देख पा रहे हैं लंब किस बिंदू प को हम बढ़ जाएगी A C और B C और दोनों के लंबाई समान होगी A C और B C जीवा क्या थी लंबाई A C और से लंबाई B C दोनों आपस में समान होगी अब यहाँ पर देखिए केवा नाम बदला हुआ है जीवा A B अभी भी है C के जगाए बिंदू A ला गया तब हमने क्या क इस प्रकार के संकेत बना जाता है वो लंब का संकेत है तो O L A B पर लंब है अर्थात O से जीवा A B पर लंब डाला गया तो डाला गया लंब जीवा को समान दो हगों में बाढ़ता है तो जीवा के कितने हिसे हो गए A B जीवा के एक हिस्सा हो गया A L दूसरा हिस्सा हो गया LB दोनों आपस में समान होंगे तिसको हम क्या लिख सकते है AL बराबर LB इसी कांसेप्ट को लेका है हम यहाँ पे चलेंगे देखे PL-AL into PL PLUS AL क्या किया LB के जगा हमने लिखा AL क्यों उसके कारणे हाँ बताएंगे हम क्योंकि LB LB equal AL क्योंकि OL लम है AB पर OL drew martial LB लम है AB पर और प्रमे का कथन आपको लिखना चाहिए जो भी हम प्रमे कथन के कथन का उप्योग करते हैं वो प्रमे का कथन कारण वाले कालबर में पुर लिखना चाहिए तो चित्व में LB की जगह हमने ALcis विएक क्यूंकि L-B और A-L समान होते हैं, उसका करण मैंने बताया, कि केंदर से डाला गया लंब जीवा को समान दो भागों बाड़ता है, तो लंब कौन सा O-L? जिवा A B तो O L A B पर लंब है तो जिस बिंदू पर लंब होता है बिंदू जिवा को समान दो भागों माटता है A L इक्वल L B कौसा परमे का कथन उसका कथन लिखेंगे कि बृत के केंदर से जिवा पर डाला गया लंब जिवा को समान भागों में विभगत करती है समान दो भागों में पाटती है अब उसके अगले स्टेप में देखें यहां से लिखेंगे इन दोनों कोश्टक में द्यान से देखें दोनों पद होई है P L A L P L A L इसको ऐसा भी हम समझ सकते हैं यह आपने पढ़ा हुआ यह विजग A माइनस B इन्टू A प्लस B आकसर इस गेंजग का हम पयोग करते हैं यह गुणनखन सुत्र है A माइनस B इन्टू A प्लस B इसका गुणनखन होता है A का बर्ग माइनस B का बर्ग इस सुत्र को पयोग हम बहुत सारे प्रष्टों में उप्योग भी करते हैं प्ल्कुल दिखिये A माइनस B E realizes B के जैसा ही है तभ इसके जगा हम लिख सकते हैं A का बर्ग माइनस B का बर्ग तो A के जगा आपके इस प्रम्य में क्वें से पताया है A के स्थान पर PL है तो इसको हम लिखेंगे PL का वर माइनस B के स्थान पर AL है तो AL का वर्ग यह उसके हो گیا A-B, A-B हो जदि A-B, A-B ہے तब इसको हम A का वर्ग थे माइनस B का वर्ग पढ़ेंगे तो यह हो जाएगा पहला पद A, A equal P L, तो P L का बर्ग, मैनस A L का बर्ग तो ऐसा हमने क्यों लिखा, इसका करण आप यहां भी बता दीजिए क्योंकि A minus B into A plus B, बरबर A का बर्ग, मैनस B का बर्ग जहां भी आपको लगता है, कि उसका करण बताना आवस्च है करण बताते चलेंगे, यह step हमको मिल गया, अब आगे देखिए अभी हम कहां तब पहुँच गए, P A into P B, बरबर P L का बर्ग, मैनस A L का बर्ग समीकर नमबर A अब P A into P B अब यह देखिए, O L लंब है, तो P से देखिए, P पहुच, P O L एक समकोड ते हुच है, जिसमें जो इस बिंदों पर समकोड बनाता है तब समकोड के समने वाली गुजा, समकोड की समोग गुजा कौन सी? O P, समकोड ते हुच, P O L में समकोड ते हुच, P O L में O P, O P कर्ण भुजा, O L लंब और P L अधार हमको मान चाहिए, P L अर्थात आधार कावबर्ग, P L कावबर्ग, P L जो है ते हुच, P O L भी के लिए, ते हुच, P O L के लिए, P L अधार भुजा है पाइधागर्स प्री में हम पढ़े हैं आधार का बर्ग बराबर कर्णा का बर्ग मानस लंब का बर्ग यह कर्णा का बर्ग बराबर लंब का बर्ग करता है तो उसको दूसरे सब्दों ऐसा भी कह सकते हैं आदहार का बर्ग बराबर करणा का बर्ग माइनस लंब का बर्ग तो करणा भुजा कौंसा हो जाएगा ओपी लंब भुजा ओएल इसको हम पेल को लिख सकते हैं पेल का बराबर करणा भुजा ओपी का बर्ग माइनस करण बुजा OP का बर्ग मैनस लंब बुजा OL का बर्ग PL के जगा OP का बर्ग मैनस OL का बर्ग यह PL कमाल मैनस अब AR कमाल लिख रहें देखे AL तोच्वोट A, O, L में देखिए यह भी सम्कौट द이가लता देखिए सम्कौट देखुट A, O, L में O, L लंब A, L आधाँ और O, A कर्ण कौश देखुट में? A, O, L में तो A, O, L में A, O, L सम्कौट देखुट में सम्कौट के सम्मुट भुजा लंब कर्ण भुजा का लाएगे तो O A भुजा कर्ण हो गई भुजा O A कर्ण है हमको मांच यह A L का जहांसे देखे A L A L हो गया आधार भुजा तो आधार भुजा का बर्ग आधार का बर्ग बर्ग कर्ण का बर्ग माइनस लंब का बर्ग तो करणा हुजा इसमें क्या पढ़ेंगे ओए माइनस लंग हुजा ओएल तो सम्कौन ते हुज पी ओएल से हमने पील स्कौर कमाल लिया इसी प्रकार से सम्कौन ते हुज कि एए ओ एल में एल बरबर ओएकवर मायनस ओ एल का बरब होता है इन दोनों पाइथोगर फ्रकार में के कथन अनसार हमने पील स्कौर कमान आप एल इसका कमान संदिकरण नंबर एक में रखा यह देखिए अब इसको यहाँ से कोष्टा खटाए कोष्टा खटने में बाद द का बर्ग मानस O-L का बर्ग कोष्टक खटाएंगे यह हो जाएगा माइनस ज्यान रखेए कि जब हम कोष्टक के बहुआ जोदी रोण च्छीन लगा होता है तो कोष्टक के अंदर के प्रतिएक पद का चीन बदलते जाता है तो कोष्टक में देखें परथम पद जो धनात्म प्रम्मक पद कोस्टा खटाएएगे तो हfelt रही हो जाएगा रिंदात्मक माइनस ओएक का भर्ग्ण और यह रिंदात्मक दोनों का हो जाएगा कोस्टा खटाएएगे तो मैनस से मैनस सहे लिदेत條 को सब्रुद ह bri यह कैंसल हो घर अब अब जो सेज वचा उसअ न Luci पी-े इंटू पी-बी बरावर हम कहा तक पूर्च गए ओपी-कवर्ग माइनस ओए कवर्ग यहां तक आ गए ओपी-कवर्ग माइनस ओए कवर्ग यह इस्टेप आपको समझ में आ रहे हैं न पी-एंटू पी-बी कमाण जो पहले बताया थे चित्र नों साल रिखा-खंड से मान लिखा था P L square minus A L square A minus B A plus B के सुतर से फिर P L का मान और A L का मान इन दोनों मानों को हमने यहां समिक्रनेक में रखा कोष्टा खटा है कोष्टा खटने बाद minus O L का बर्ग यह हो जाएगा cancel हो जाते हैं तो अब सेज बचा P A into P B बराबर O P का बर्ग minus O A का बर्ग आप देखिए इसको ऐसा लिखा जा सकता है इसको मैं मिटा दू थोड़े देर के लिए O P का बर्ग minus O T क्यों? हमने O A को substitute कर दिया O A कमान O A के जगा O L O T लिखा क्यों? चित्र में ध्यान से देखिए O A O A और O T बृथर के तरज़ा है तरज़ा जिसको हमने R माना था यदि O A बृथर के तरज़ा है तो O T भी बृत के तरज़ा होगे क्योंकि एक ही बृत के दो तर्ज़ा हैं समाल होती है तब यहाँ लिखेंगे क्योंकि O A बराबर O T बराबर A क्यों? क्योंकि एक ही बरत की दोनों तरिज्जा है और एक ही बरत की दो तरिज्जा है समान होती है इसके पहले कि आपको मैं बता चुका हूँ परमे में पढ़े भी है एक ही बरत की दो तरिज्जा है समान होती है तो O A बराबर O T दोनों बृत के तरज्या है इसलिए हम O A के जगा O T लिख सकते हैं इसमें दिखिए तब हमने क्या लिखा O A कमान O T ये समझ में आगे आपको O A भी बृत के तरज्या है O T भी बृत के तरज्या है दोनों आपस में समान होते हैं येसलिया हमने यहां से O A कमाल O T लिखा। अब O P, पुना इसे चित्रे में आईए, O P, O T, अब में नीचे वाला तो इसमें देखिए, P, O, T, P, O, T में ये P, T, इस पर से रखा है, और O T इस पर से रखा के इस पर से बिंदू T से होकर जाने वाले कर जा है, जाने से देखिए, P, T इस पर से रखा है, और O T इस पर से रखा के बिंदू T से होकर जाने वाले तरज्या है, मैंने आपको बताया था एक परमे 65, कथन याद कीजिए, परमे 66 में भी उसका उप्योग किया था, बृत की इसपर्स रिखा इसपर्स बिंदों से होकर जाने वाले तरज्या पर लंब होती है तब यह हो जाएगा नब्यास चुकि लंब है तो यदि लंब है तो यह सम्कित हुझ P-O-T सम्कौन ते भुझ बना P-O-T सम्कौन ते भुझ बना तो सम्कौन के समने वाली भुझा कर्ण O-P O-P भुझा कर्ण O-T भुझा लंब तो O-P का बर्ग माइनस O-T का बर्ग हम कहां तब कहुंचे देखिए O-P का बर्ग माइनस O-T का बर्ग OP कर्ण है, तो कर्ण का बर्ग माइनस लंब का बर्ग पैथरकस पर में भी इसको हम कहते हैं कर्ण का बर्ग रण लंब का बर्ग बर्ग आधार का बर्ग तो अधार भुजा कौन सा? OP कर्ण भुजा, OT लंब भुजा, तो अधार भुजा हो जाएगा PT तो करण का वर्ग माइनस लंब का वर्ग वर्ग आधाय बूजा P T का वर्ग तो हम क्या लेकर चले थे P A into P B और मिला क्या P T का वर्ग यह हम को सिद्धर करना था P A into P B बराबर इसका मान हमने भी लिखा P T का वर्ग इस प्रकार से हमारा प्रमे जो हमें सिद्धर करना था यहाँ पर सिद्ध हुआ यह प्रमे यहाँ पर खतम होता है P A into P B और P T का वर्ग यहाँ पर देखिए बिज बिच में कुछ इस्थान बच रहे हैं आप लिखते समय चुकि मेरे प्लास ब्लेक बोर्ड में थोड़ा से जगा की कमी थी आपके पास पुदा कॉपी का पन्ना होगा लिखते समय धान दीजिएगा जब तक किसी स्टेप का कारण खतम ना हो जैसे हमने P A L minus A L into P L plus A L क्यों? क्योंकि हमने L B की जगा A L लिखा था तो L B और A L दुनों समान क्यों होते हैं? क्योंकि O L जिवापन लंभ है केंदर से जिवापन डाला गया लंभ जिवापन सम्धिवेद करता है इस प्रकाव से दिए हम किसी कथन किसी चरण में किसी बात को समझा रहे हैं उसका कारण बता रहे हैं कि जब तक कि वो कारण खतम ना हो तब तक अगले स्टेप नहीं जाएंगी यहां भी हमारा जगा बचा हुआ था लिखते से में ध्यान रखेंगे जब तक कि कारण लिखना खतम ना हो जाए अगला स्टेप नहीं लिखेंगे इसलिए मैंने थोड़ा सा जगा छोड़के लिखा है यदि आप इस कारण को सिधर सिधर दो लाइन में खतम कर लेते हैं तो यह जो गेफ है ऐसे नहीं कि हम इधर कंटीन लगातार स्टेप लिखते चले और हमारी स्टेप यहां पर आपर खतम हो जाए और कारण लिखते लिखते हम नीचे चले जाए तो ध्यान रखेगा जैसे किसी स्टेप में जब तक कोई करण खतम लिखना करण जो बता रहे हैं वो लिखना खतम नहों तब तक हम अगला स्टेप न लिखे इसका p l square minus a l square क्यों लिखा a minus b into a plus b तो किसी स्टेप का करण उसी के सामने दीखना चाहिए जो भी हम इस टेप लिखते हैं उसका करण उसके सामने इस पर स्टोना चाहिए तो O P SQR मैनस O L SQR O A SQR मैनस O L SQR यह हमने कहां से लिखा यह देखिए P L SQR कमान यह लिखा A L SQR कमान यहां से लिखा तो इन दोनों कमान यह से होता है जैसे हमने भी संकूरते हुद चितर में देखा था तो इस करण को इस पर स्ट कर देंगे यहां पर कि P L SQR कमान यह क्यों आता है A L SQR कमान यह क्यों आता है उसको आप यहां बगल में करण वाले कालम में लिख दीजेगा जहां पर यह खतम हो जाता है तो उसके बाद वाले स्टेप में यहां लिखी हुए तो इन दोनों का करण यहां बगल में आना चाहिए करण वाले कालम में उसके बाद यह माइनस और प्लस आपस में कैंसल हो गए तो सेस यहां पर एक बार बचता है देखें ओ एक जगा हमने ओटी लिखा था तो ओए और ओटी दुनों ब्रत की तरज्या है तो जस्ट उसी के साथ जो हम कालम कथन में जो स्टेप हम लिखते हैं तो उसके बाद यह उसी के कुछ कारण में बताना है तो उस स्टेप के बगल में लिखें और जब तक कारण खतम नहों आगला स्ट्रेप न लिखें ध्यान रखिएगा इस प्रकाल से प्रमे 68 धाना होता है nochmal सभ्यास किजीएगा महतुप्ण प्रमे है अर जो आपको बताया जाहरा है तो महतुप्ण प्रमे कोह बताया जा जाहरा है पुछे जाते हैं कुछ प्रमे आपके पुस्तक में भी है उन प्रमे को मैं नहीं बता रहा हूं इसलिए क्योंकि वह पुछे जाते केवल उनके कथन का उप्योग करके उन्स प्रमे के जो कथन है उन कथनों का उप्योग करके हम उसके अगले प्रमे को सिद्र करते हैं अब इसके बार एक प्रस्टना वली है दस दस्टना तीन वहां से प्रस्टना करेंगे प्रस्टना वली दस दस्टना तीन में प्रस्टना करमांग दो प्रस्टन करमांग दो देखिए आपके पुस्तक में प्रिष्ट करमांग 273 में होगा प्रस्टना करता है सिद्र कीजे की व्रित के व्यास के छोर्ग पर खीची गई इस प्रस रखाएं समानतर होती है मिल आपको प्रस्टन यहीं प्रमे ही है जिसको प्रस्टन में दिया हुआ है प्रमे के तरह सिद्र करना ही प्रस्टन में पूछा जा चुका है सिद्र कीजे की सिद्र कीजे की ब्रित के व्यास के छोर्ग पर खीची गई इस पस अगे खाओं की लंबाईयां बराबर होती है क्या दिया है सबस्टन दिया है लिखेंगे दिया है एक ब्रित सि के इंदर बिंदू ओ तरज्या आद ब्रित बना लेते हैं सिद्र के व्यास ब्रित का व्यास पी क्यू है व्यास पी क्यू लेते हैं के इंदर बिंदू O ब्रित का के इंदर बिंदू O लिया और O बिंदू से जाता हुआ एक व्यास पी क्यू ब्रित के व्यास ब्रित सी ओ आर जिसका व्यास पी क्यू लिया अब ब्रित के दोनों छोड़ कर दोनों छोड़ कौन कौन से पहला बिंदू P दूसरा बिंदू Q तो ब्रित के व्यास पी क्यू है तथा बिंदू P वा क्यू बिंदू P वा क्यू पर खीची गई दो इसपास रिखाएं दो इसपास रिखाएं किछ लेते हैं A B C D दो इसपास रिखाएं A B वा C D है प्रमे के कथन इसपास रिखाएं क्या दिया है प्रमे में एक व्रित व्रित का व्यास व्यास के दोनों छोर पर खीची गई दो इसपास रिखाएं अब हमें सिद्ध करना है कि उन दोनों इसपास रिखाएं की लंबाईयां बराबर होती है इसपास रिखाएं कौन को रखीचा A B और C D A B और C D हमें सिद्ध करना है कि A B और C D की लंबाईयां समान होती है A B और C D की लंबाईयां समान होती है A B B C D इस कथन में इस परश्ण में रश्णा की आवसकाता नहीं है जितना परश्णा हमने चीतर बलेक बोर्ड में बनाया उसके अतरिक्त हमें कुछ भी नहीं करना है अब आजाते हैं उपनती में देखिए उपनती के लिए यहाँ पर जहां से ब्रित्र का केंदर बिंदू और P Q ब्रित्र का यास है अथानद केंदर बिंदू से होका जाता है तो O से P बृत के तरज़ा कहलाएगी O P बृत के तरज़ा है और A B यहां A लिखना भूल गया था A B एक रिखा है बृत की इसपरस रिखा कहलाएगी A B बृत की इसपरस रिखा है जो बृत को बिंदू P पर इसपरस करती है तो बृत की इसपरस रिखा इसपर्स बिंदू से होकर जाने वले तरज्जा पर लंभ होती है तो O P ब्रत्र के तरज्जा और A P इसपर्स रखा है तब इसको हम कहा सकते हैं ये कॉण यहाँ पर लब्यास का बनेगा लंभ है तब लिखेंगे देखिए कॉण A P O कॉण A P A P O बराबर नब्यास क्यों कारण बताएंगे क्योंकि O P A B पर लंभ है O P ये भी परलंभ है और ये कथन आप लिखना चाहाएंगे यहाँ पर लिख सकते हैं कि बृत्य की इस पर से रखा इस पर से बिंदू से हुका जाने वले तरीजे पर लंभ होती है इसको कथन को आप यहाँ पर लिख सकते हैं और बृत्य की इस पर से रखा इस पर से बिंदू से होकर जाने वाली तरजब्र लंभ होती है समिकर नमबर एक पुना इसी पर काल शकते हैं ओ, पी तरजज़्या है एज भी इस पर से रखा है वैसे ही O-Q O-Q भी बृत्य की तरज़्या है और C-D बृत्य की इस्पर से रखा है जो बृत्य को गिंदू Q पर इस्पर सेपर से करती है और बिंदू Q से होकर जानों लतरिजा OQ है यहां भी कह सकते हैं कि इस पर सरेखा बिंदू Q से होकर जानों लतरिजा OQ पर लंब है इसी प्रकार से यहां से लिख सकते हैं कोण CQO या BDQO इस कोण की बात करें लंब तो दोनों पाथ होगा यह लंब है मतलब इधर भी नभ्यांस का कॉर्ण बनता है नीचे भी नभ्यांस का कॉर्ण बनेगा यहाँ भी लंब है तो उपर भी नभ्यांस का कॉर्ण बनेगा नीचे भी नभ्यांस का कॉर्ण बनेगा अब यह नभ्यांस क्यों है कारण वही है क्योंकि OQ CD पर लंब है OQ OQ CD पर लंब है और ब्रत के इसपर सरका इसपर स्विंदोसों का जाने वाते हैं पर लंब होती है आप देखिए समीकरण नमबर एक और दो से समीकरण एक और समीकरण दो से समीकरण एक से कौण APO भी नभ्यांस का कौण DQO भी नभ्यांस का जब दोनों कौण समान हो तब दोनों समीकरण एक और दो से देखिए इसको ऐसा लिखा जा सकता है जब दोनों कौण नभ्यांस के हैं तब कोण A, P, O बराबर कोण D, Q, O यह लिख दिया मैंने A, P, O समिकरण 1, D, Q, O समिकरण 2 तब समिकरण 1, V, 2 से एंगल A, P, O इक्वाल एंगल D, Q, O आप जहां से देखिए यह दोनों एक अंतर कोण है एक अंतर कोण कैसे देखिए C, D और A, B इदा धोड़ी देखिए A, B, और C, D इसको एक रहखा काटती है और दो रहखाओं को एक तिरखशी दिरखा काटे और एक अंतर कोण समान हो यहाँ पर देखिए यह दो रहखाओं को A, B और यह A, B दूसर रहखा C, D को एक रहखा काटती है इसको हम P, Q माल लेते हैं यह P, Q है तो एक तिरखशी दिरखा काटती है और एक अंतर कोण समान हो यह एक अंतर कोण कहनाते हैं एक अंतर कोण यही समान हो यह दोनों के एक अंतर कोण कहेंगे आपको बताया क्या होगा पिछली कक्षा में मैंने आपको समझाया भी था एक आंतर कोण के लिए इस प्रकार से दो रेखां को एक रेखा काटे तब इस प्रकार से जेड क्या करते में इधर के कोण और दूसरे साइट के कोण दोनों समान हों ये इसको ऐसा भी ले सकते हैं आवस्ज़क नहीं कर रेखा आमें इस तीर चीह हो जैसे कि आपके इस चितर में रेखा को सिधा लिया गया है तब ये वाली कोण और ये वाली कोण बिल्कुल उसी की चीकर होगा है आपको देखे ये दोनों समनांता है और ये एक आंतर कोण आपस में समान हो तब तिरक्षिय दे रेखा जिन दो रेखाओं को काटती है वे आपस में समानतर होते हैं ठीक है यह दोनों एक आंतर कोण है इस पस्ट हो गया एक कोण A-P-O और कोण D-Q-O दोनों एक आंतर कोण है जो दो रेखा A-B-R-C-D को जब रेखा P-Q काटती है तब एक आंतर कोण बनते हैं और दोनों एक आंतर कोण आपस में समान है और जब दो एक आंतर कोण आपस में समान होते हैं तब कि रेख्छी दे रेखा जिन दो रेखाओं को काटती है वो दोनों रेखाओं आपस में समननतर होती है या जिन रेखाओं पर ये कोण बनती है जिन रेखाओं पर ये दो कोड़ बनती है वो दोन रेखाओं आपस में सम्नांतर होती है इस प्रकार A, B और C, D A, B और C, D सम्नांतर होंगे हमें क्या सिद्र करना था? प्रश्ण में देखिए हम प्रश्ण गलत लिग गये थे पूस्तक में देखिए इस प्रश्ण रखाओं सम्नांतर होती है लंबाइया बराबर नहीं होती इस पर सर्खाएं यहां पर मैं मिटाऊंगा बराबर नहीं दिखाना है क्योंकि इस पर सर्खाए है उनकी लंबाइया अलाग अलाग हो सकती है हमको सम्नांतर दिखाना था ब्रत्त के व्यास के छोर पर खीची गई दो स्परश्ण रखाएं समानतर होती है यह हमको समानतर दिखाना था कौन कौन से रेखा A, B और C, D को A, B और C, D मैं इसको मिटाऊंगा A, B और C, D समानतर होती है हमको समानतर दिखाना था और दुनों रेखाए आपास में समानतर सिध्ध हो गई यह हमको सिध्ध करना था इस प्रकास से आपका जो यह पुर्ष्ण था सिध होता है, पूर्ण होता है कि बृत्र के व्यास के दोनों छोर पर खीचे गई इस पर सरका समांतर होती है इस पर सरका A, B, A, C, D गनोक हमने समांतर सरका देखिए, चित्र देखिए अच्छे तरके अधार पर इसको समझेगा बिंदू P पर सरका A, B बिंदू Q पर सरका C, D है अब P Q बिरत्र का व्यास है हो गया, मिटाए इसको इस अध्याय में क्योंकि जैमिती का पाठ है और जैमिती वाले अध्याय में जितने भी प्रमे हमने पढ़ा उन प्रमें पर अधारित हमने कुछ प्रश्णों का भी अभ्यास किया आंकी प्रश्णों को हमने हल किया हल काने का प्रयास किया कुछ ऐसे प्रश्ण भी है जो आपके परिच्छा के द्रिष्टी से महतोपुण है नए परिच्छा स्प्रणाली में अब विकल्पी बहुविकल्पी प्रश्ण पूछी जाते हैं जिसमें आप्सन होता है A, B, C, D खलिस्तावले प्रश्ण भी होते हैं तो ऐसे ही कुछ प्रश्ण है जितने प्रवे हम पढ़े हैं उन प्रवे में से प्रवे पर आधारित कुछ प्रश्ण बनते हैं एक दो प्रश्ण देखेंगे और अगली कक्षा में कुछ प्रश्ण का अभ्यास भी करेंगे तो आज हमारा टापिक यहीं पर खतम होता है अब इपताख हमने पहले से लेका कि आप तक जितना प्रमे पढ़े हैं उन प्रमेयों पर आधारित कुछ ऐसे प्रश्ण जो आपके परिछा के द्रिश्टी से महतुक्ण हो सकते हैं कुछ प्रश्णों को हम हल करने का प्रास करेंगे खालिस्थान वाले प्रश्ण होंगे अबजेक्टिव के प्रश्ण होंगे और कुछ हल करने के लिए प्रश्ण होंगे जो दो नमबर के लिए या तीन नमबर के लिए प्रश्ण आपको पूशे जाते हैं आज के लिए इतन नहीं दन्यवाद